विदेश मंत्री एस जयशंकर दो दिवसीय गुजरात की यात्रा पर वडोदरा पहुंचे। एयरपोर्ट पर उनका स्वागत किया गया। विदेश मंत्री के आने की सूचना पर पहुंचे कुछ युवाओं ने उनके साथ फोटो भी खिंचवाई। क्या है विदेश मंत्री का गुजरात का कार्यक्रम, दो दिन वो कौन कौन से कार्यक्रम में होंगे शामिल, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
विदेश मंत्री एस जयशंकर अपनी दो दिवसीय गुजरात यात्रा के तहत वडोदरा पहुंचे। वडोदरा एयरपोर्ट पर विदेश मंत्री का स्वागत किया गया। विदेश मंत्री गुजरात से राज्यसभा के सांसद है। वह अपने दो दिन में प्रवास में वडोदरा से सटे नर्मदा जिले में रहेंगे। वह उन गांवों में जाएंगे जिन्हें उन्होंने सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत गोद लिया है।
पिछले नौ साल में जो जो हम परिवर्तन जो लाए हैं वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे पूरे माने देश देशों का परिवर्तन माना जाता है और ये एक समय में हो रहा है कि ये नहीं कि एक क्षेत्र में हो रहा है, माने घर भी बन रही हैं, बिजली भी मिल रहा है।
जयशंकर जिले के चार गांवों का दौरा करेंगे जिन्हें उन्होंने सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत गोद लिया है। जयशंकर सबसे पहले नर्मदा में तिलकवाड़ा तालुका के व्याधर गांव और गरुड़ेश्वर तालुका के अमदला गांव का दौरे में लोगों की समस्याएं सुनेंगे और क्षेत्र में कब तक हुई प्रगति के बारे में भी जानकारी लेंगे। बाद वह जिले के सागरबारा के भदोद गांव और देडियापाड़ा तालुका के माल समोट गांव जाएंगे। जयशंकर शनिवार को राजपीपला शहर के एक कॉलेज में निर्माणाधीन जिम्नास्टिक भवन का निरीक्षण करेंगे। बाद में उनका अहमदाबाद में अनंत राष्ट्रीय विश्वविद्यालय में मोदी का भारत एक उभरती शक्ति पर व्याख्यान देने का कार्यक्रम है। नर्मदा जिला भरूच लोकसभा में आता है। यह से अभी मनसुख वसावा सांसद है। लोकसभा चुनाव की तैयारियों के बीच विदेश मंत्री एस जयशंकर के नर्मदा दौरे को काफी अहम माना जाता है। Bureau report, GSTV.
Gujarat के अहमदाबाद शहर में शुक्रवार को सबसे ज्यादा तापमान तापमान देखा गया। तो अहमदाबाद में आने वाले दो तीन दिनों में मौसम ऐसा ही गर्म रहने का अनुमान है। 28 मई के बाद यहां पर बारिश हो सकती है। तो बादल छाने की वजह से तेज धूप और गर्मी से भी राहत मिलेगी। क्या कहता है वेदर का रिपोर्ट, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
गुजरात के अहमदाबाद में तापमान लगातार ऊपर है। अधिकतम तापमान पांच दिन बाद तियालीस डिग्री को पार करके तिरालीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। तापमान सामान्य से एक दशमलव सात डिग्री ज्यादा रहा। इतना ही नहीं, गुजरात में सबसे ज्यादा गर्म शहर भी अहमदाबाद ही रहा। न्यूनतम तापमान अट्ठाईस दशमलव पांच डिग्री पर सामान्य से शून्य दशमलव नौ डिग्री अधिक रहा। पश्चिमी विक्षोभ की वापसी के साथ अट्ठाईस मई से गुजरात में बेमौसम बारिश हो सकती है। अहमदाबाद में बादल छाने के आसार है। दो दिनों में साबरकांठा, बनासकांठा, मेहसाणा, पाटन, वडोदरा, भरूच, आनंद, अमरेली, राजकोट और भावनगर में अलग-अलग स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। अगले तीन दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में धीरे-धीरे दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट हो सकती है, क्योंकि बारिश के आसार नजर आ रहे हैं। ऐसे में अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम पर चल रहे आईपीएल मैच पर मौसम का कोई असर नहीं दिखेगा।
शुक्रवार को अहमदाबाद सबसे गर्म शहर रहा। उसके बाद बड़ौदा में सड़तीस दशमलव आठ, सुरेंद्रनगर में चालीस दशमलव आठ, राजकोट और वीवी नगर में चालीस दशमलव सात डिग्री और डीसा, अमरेली और भावनगर में चालीस दशमलव दो डिग्री तापमान रहा। Bureau report, GSTV.
जापान के होक्काइडो में भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए हैं। रिक्टर पैमाने पर इसकी तीव्रता 6.1 मापी गई है। भूकंप के झटके दोपहर पर दो बजकर अड़तीस मिनट पर भारतीय समय अनुसार महसूस किए गए। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के अनुसार ये भूकंप दोपहर पर आया था। कैसा था माहौल, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में। जापान के होक्काइडो में भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए हैं। रिक्टर पैमाने पे इसकी तीव्रता 6.1 मापी गई है। भूकंप के झटके दोपहर दो बजकर अड़तालीस मिनट पर भारतीय समय अनुसार महसूस किए गए। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी ने यह जानकारी दी है। भूकंप आने की मुख्य वजह धरती के अंदर प्लेटों का टकराना है। धरती के भीतर सात प्लेट्स होती है जो लगातार घूमती रहती है। जब ये प्लेटें किसी जगह पर आपस में टकराती है तो वहां फॉल्ट लाइन जोन बन जाता है और सतह के कोने मुड़ जाते हैं। सतह के कोने मुड़ने की वजह से वहां दबाव बनता है और प्लेट्स टूटने लगती है। इन प्लेट्स के टूटने से अंदर की एनर्जी बाहर आने का रास्ता खोजती है, जिसकी वजह से धरती हिलती है और इसे ही हम भूकंप मानते हैं। रिक्टर स्केल पर 2.0 से कम तीव्रता वाले भूकंप को माइक्रो कैटेगरी में रखा जाता है और यह भूकंप महसूस नहीं किए जाते। रिक्टर स्केल पर माइक्रो कैटेगरी के 8000 भूकंप दुनिया भर में रोजाना दर्ज किए जाते हैं। Bureau report, GSTV. मोदी सरकार के 9 साल पूरे होने पर कांग्रेस ने सत्ताधारी दल पर हमला किया है। कांग्रेस ने मोदी सरकार से 9 सवाल पूछे हैं। कांग्रेस ने सरकार से अर्थव्यवस्था, कृषि, किसान, भ्रष्टाचार, चीन और राष्ट्रीय सुरक्षा समेत 9 सवाल किए। कौन से है ये सवाल, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
कांग्रेस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के 9 साल पूरे होने पर शुक्रवार को महंगाई, बेरोजगारी एवं कुछ अन्य विषयों पर उनसे 9 सवाल पूछे और कहा कि प्रधानमंत्री ने अपने वादों को पूरा नहीं करके देश के साथ जो विश्वासघात किया है उसके लिए उन्हें माफी मांगनी चाहिए।
जब हम आपसे पिछले 9 साल का हिसाब मांगते हैं तो आप अब 900 साल पीछे मत ले जाइए इतिहास में कि 900 साल पहले ये हुआ था, 800 साल पहले ये हुआ था, 700 साल पहले ये, किसी को कोई रुचि नहीं। सब यह जानना चाहते हैं कि पिछले 9 साल में आपने क्या किया। जो पेट्रोल 60 रुपए लीटर आपको उस वक्त महंगा दिखता था, आज वो 100 में बेचते हुए कहते हो कि साहब श्रीलंका में देखो कितने में बिक रहा है, पाकिस्तान में कितने में बिक रहा है। 400 रुपए का सिलेंडर यहां 1200 में बिकता है तो आप पलट कर कहते हो कि श्रीलंका में 2000 का बिक रहा है, पाकिस्तान में 2000 का बिक रहा है। ये स्तर बना दिया आपने मेरे देश का, इसलिए आपको माफी मांगनी चाहिए भारत से।
किसानों की आय पर जयराम रमेश जी ने एक सवाल पूछा, दुगनी छोड़ दीजिए, अब तो किसान कहते हैं जो उस वक्त थी ना, बस उतनी भर हमें मिल जाए वापस तो वही बड़ी कृपा होगी।
मुख्य विपक्षी दल ने आरोप लगाया है कि प्रधानमंत्री ने जो वादे किए थे वह काल्पनिक थे और कोई वादा पूरा नहीं हुआ। कांग्रेस ने 9 साल 9 सवाल शीर्षक से एक पुस्तिका भी जारी की है और कहा है कि 26 मई को प्रधानमंत्री मोदी को माफी दिवस के रूप में मनाना चाहिए। पार्टी महासचिव जयराम रमेश ने कहा, 9 साल बाद आज कांग्रेस 9 सवाल पूछ रही है। उन्होंने सवाल किया, प्रधानमंत्री जी ऐसा क्यों है कि महंगाई और बेरोजगारी आसमान छू रही है? आर्थिक विषमता क्यों बढ़ रही है? ऐसा क्यों है कि किसानों की आय दोगुनी क्यों नहीं हुई? किसानों के साथ किए गए वादे पूरे क्यों नहीं हुए? एमएसपी की कानूनी गारंटी क्यों नहीं दी गई? कांग्रेस के मीडिया विभाग के प्रमुख पवन खेड़ा ने कहा कि आज का दिन प्रधानमंत्री को माफी दिवस के तौर पर मनाना चाहिए। Bureau report, GSTV.